हम जब भी कैमरा खरीदने के लिए जाते हैं तो हमारे पास में बहुत सारी चॉइसेस होती हैं। सबसे पहले तो हमें यह डिसाइड करना होता है कि हमारे को किस ब्रांड का कैमरा खरीदना है, और अगर आपने ये डिसाइड कर भी लिया तो एक और मुसीबत आपके सामने आ जाती है कि उस ब्रांड के किस कैमरा को आपको खरीदना है, क्योंकि हर ब्रांड के पास में बहुत सारी रेंज है और एक न्यू कमर के लिए ये डिसाइड करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि उसके लिए कौन सा कैमरा बेटर रहेगा। इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा video बनाया जाए जिसके अंदर कि मैं आपको Nikon के मिररलेस कैमरास की कंप्लीट रेंज दिखाऊं और उसके अंदर कौन सा कैमरा आपके लिए सूटेबल है या कौन सा कैमरा आपके लिए बेस्ट रहेगा वो मैं यहां पर आपको बताने जा रहा हूं। मेरे पास यहां पर Nikon के मिररलेस कैमरास की कंप्लीट रेंज है। Z30 से लेकर के Z9 तक के कैमरास मेरे पास यहां पर हैं। सो यहां पर आज इस video के अंदर मैं बहुत ज्यादा टेक्निकल डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, बल्कि मैं आपको यह बताऊंगा कि कौन सा कैमरा किस तरीके की photography के लिए बेटर है या कौन सा कैमरा आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं और देखते हैं Nikon कैमरास की इस रेंज को। तो यहां पर जो पहला कैमरा है वो है Nikon का Z30, दूसरा कैमरा है यहां पे Nikon का Z50, और ये दोनों ही कैमरा APS-C cameras हैं, यानी कि क्रॉप सेंसर कैमरास हैं, और फुल फ्रेम की एंट्री होती है Z5 से। उसके बाद यहां पर जो आप देख रहे हैं यह है Z6 II, बहुत ही पॉपुलर कैमरा है ये। और यहां पर जो ये कैमरा रखा हुआ है ये है Z7 II, और Z7 II camera professionals की पहली चॉइस है। जो भी लोग पहले D S L R eight fifty I ten use करते थे वो Z7 II के ऊपर शिफ्ट हुए हैं, क्योंकि Z7 II के जो डायनामिक रेंज है वो बहुत अच्छी है, 40 मेगापिक्सल कैमरा है, तो एक हाई रेजोल्यूशन कैमरा यहाँ पर ये है। और यहाँ पर जो ये सबसे बड़ा कैमरा आपको दिखाई दे रहा है ये है Z9, एक अमेजिंग कैमरा है। इस कैमरा की क्वालिटी के बारे में मैं आपको जितना बताऊं उतना कम है, पर मैं खुद personally Z7 II camera use करता हूं। सो अब एक एक करके मैं आपको बताता हूं कि कौन से कैमरा के क्या फीचर्स हैं और किसके लिए वो ज्यादा सूटेबल है। ये है Z30 कैमरा, और सबसे पहली चीज जो आप यहाँ पे नोटिस करेंगे वो ये कि इसके अंदर व्यू फाइंडर नहीं है। यहाँ पर आप जितने भी कैमरास देख रहे हैं उन सभी के अंदर व्यू फाइंडर है, पर इस कैमरा में नहीं दिया गया है, क्योंकि इस कैमरा को डिजाइन किया गया है वीलॉगर्स को ध्यान में रखते हुए या उन लोगों के लिए जो कि कंटेंट क्रिएट करते हैं सोशल मीडिया के लिए। सो 20.9 मेगापिक्सल का कैमरा है, एक अच्छा रेजोल्यूशन का ये कैमरा है। इसकी जो स्क्रीन है वो फ्लिप स्क्रीन है, सो आप इसको यूज कर सकते हैं अपने कंटेंट क्रिएट करने के लिए। बेसिकली अगर हम ये कहें कि क्या ये कैमरा फोटोग्राफर्स के लिए है, तो मैं कहूंगा फोटोग्राफर्स के लिए कैमरा नहीं है। ये कैमरा सिर्फ उन लोगों के लिए है जो अभी तक स्मार्टफोन पे अपने कंटेंट को क्रिएट कर रहे थे। वो अगर इस कैमरा को यूज करेंगे तो स्मार्टफोन के मुकाबले उनको सेंसर काफी बड़ा मिलेगा, और सेंसर बड़ा होने का मतलब है कि आपको इमेजेस और वीडियोस के अंदर डिटेल ज्यादा मिलेंगी, ज्यादा बेटर कलर्स मिलेंगे।
और लाइट वेट है तो आप इसको ट्रैवल के लिए भी आसानी से यूज कर सकते हैं। मैंने आपको बोला कि ये कैमरा फोटोग्राफर्स के लिए नहीं है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये कैमरा अच्छी पिक्चर्स नहीं खींच सकता। ये कैमरा डेफिनेटली बहुत अच्छी हाई क्वालिटी की इमेजेस को कैप्चर कर सकता है। इसके ऊपर आप 4K वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। एक चीज मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूंगा वो ये कि इस कैमरा के अंदर इन बॉडी इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है, लेकिन अगर आप इसको किट लेंस के साथ यूज करते हैं या इसके साथ आप कोई भी वीआर लेंस यूज करते हैं तो वहां पर आपको इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाएगा। इस कैमरा के अंदर हालांकि इलेक्ट्रॉनिक वीआर दिया हुआ है जो कि काफी हद तक वाइब्रेशन रिडक्शन को कंट्रोल कर लेता है। फिर भी मैं कहूंगा कि जब भी आप इस कैमरा को यूज करें तो या तो इसको किट लेंस के साथ ही यूज करें या फिर आपको इसको यूज करना चाहिए किसी वीआर लेंस के साथ में। तो चलिए अब जल्दी से इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस को हम यहाँ पे देख लेते हैं। ये है Z50 कैमरा और Z30 की ही तरह ये भी क्रॉप सेंसर कैमरा है, पर इसके अंदर व्यू फाइंडर यहाँ पे दिया गया है और साथ ही साथ इसके अंदर यहाँ पर ये इनबिल्ट फ्लैश दी गई है जो मैं यूज नहीं करता और मैं सजेस्ट भी नहीं करता कि आप लोग इसको यूज करें। ये कैमरा डिजाइन किया गया है बिगिनर्स के लिए या उन लोगों के लिए जो कि photography सीखना चाहते हैं या शौकिया तौर पे photography करना चाहते हैं। सो बहुत ही एक अच्छा कैमरा है, 20.9 मेगापिक्सल का कैमरा है, 80,000 के अंदर बजट में आ जाता है। सिर्फ एक चीज यहाँ पर Z30 की तरह आपको देखने के लिए मिलेगी वो ये कि इसके अंदर इन बॉडी इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है, इसके अंदर भी EVR दिया हुआ है, यानी कि इस कैमरा को भी आपको किट लेंस के साथ यूज करना पड़ेगा या फिर उन लेंसेज के साथ आपको यूज करना पड़ेगा जिन लेंसेज के अंदर वीआर हो। सो अब एक बार हम इसकी जल्दी से स्पेसिफिकेशंस को यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये है Nikon का Z5 और यहां से शुरुआत होती है Nikon के फुल फ्रेम mirrorless कैमरा की। तो एक entry level full frame camera है, पर एंट्री लेवल है का मतलब ये नहीं है कि किसी भी तरीके से ये कमज़ोर कैमरा है। बहुत ही परफेक्ट अमेजिंग इसकी इमेज क्वालिटी है, 4K वीडियो ये रिकॉर्ड कर सकता है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के वीडियोस यहाँ पर आपको मिलेंगे। और इस कैमरा के अंदर इन बॉडी इमेज स्टेबलाइजेशन दिया हुआ है 5 एक्सेस का, यानी कि ये बहुत अच्छे से वाइब्रेशंस को कंट्रोल कर सकता है। यहाँ पर आपको डेडिकेटेडली वीआर लेंसेज यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो मेरे हिसाब से ये कैमरा उन लोगों के लिए है जो सीरियसली photography में करियर बनाने की सोच रहे हैं। मैं इनफैक्ट ये कहूंगा कि आपको Z50 की जगह ये कैमरा लेना चाहिए अगर आप सीरियसली photography करना चाहते हैं तो, और अगर आपके पास में Z6 II का बजट नहीं है तो। एक बार जल्दी से हम इसकी स्पेसिफिकेशंस को यहाँ पे देख लेते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ सबसे ज्यादा popular camera Nikon Z6 II। Z6 II एक ऐसा कैमरा है जिसको खरीद कर कभी आप गलती नहीं कर सकते, चाहे आप photography करना चाहते हो या आप वीडियो बनाना चाहते हो, ये बेस्ट कैमरा है। तो अगर आप वेडिंग photography करते हैं तो आपके लिए ये बहुत अच्छा कैमरा है। अगर आप फैशन photography करना चाहते हैं या करते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छा कैमरा है। आप वाइल्ड लाइफ शूट करना चाहते हैं या आप लैंडस्केप शूट करना चाहते हैं, स्ट्रीट photography करना चाहते हैं, आप कुछ भी करना चाहते हैं, ये आपके लिए बेस्ट कैमरा है, क्योंकि इस कैमरा को मैंने पर्सनली 2-3 साल यूज़ किया है। इनफैक्ट Z7 II से पहले मेरे पास Z6 II था जो कि मेरा मेन कैमरा था, और इससे मैं बहुत सारे कैंपेन्स शूट कर चुका हूं और इससे मैं बहुत सारे वीडियोस भी बना चुका हूं। तो यहां पर एक बार हम जल्दी से इसके स्पेसिफिकेशंस को देख लेते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे हम Z7 II की तरफ। ये है Z7 II camera और आज की डेट के अंदर ये मेरा मेन कैमरा है। Z6 II की तरह ही ये भी फुल फ्रेम कैमरा है। इसके अंदर सारे वो फीचर्स हैं जो कि Z6 II के अंदर हैं। सिर्फ इसके अंदर एक चीज का डिफरेंस है, वो ये कि इसका जो रेजोल्यूशन है वो 45 मेगापिक्सल है, यानी कि बहुत ही हाई रेजोल्यूशन कैमरा है। और एक चीज का और यहाँ पे फर्क है Z6 II से, वो ये कि इस कैमरा की डायनामिक रेंज बहुत अच्छी है। अब डायनामिक रेंज को मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, पर मैं आपको सिंपल सी एक बात बता देता हूं कि अगर आप हाईलाइट रिकवरी करना चाहते हैं या अगर आप शेडो रिकवरी करना चाहते हैं तो उसके लिए ये कैमरा बिल्कुल परफेक्ट है। अब बात आती है कि ये कैमरा किसको खरीदना चाहिए। सो मेरे हिसाब से हर उस फोटोग्राफर को जो कि अपनी photography को नेक्स्ट लेवल लेकर के जाना चाहता है उसको ये कैमरा खरीदना चाहिए। मेरे हिसाब से उसको ये कैमरा खरीदना चाहिए जिसको ज्यादा मेगापिक्सल्स की रिक्वायरमेंट है। मेरे हिसाब से उसको ये कैमरा खरीदना चाहिए जिसको ज्यादा डायनामिक रेंज चाहिए। एक बार जल्दी से हम इसकी स्पेसिफिकेशंस को यहाँ पे देख लेते हैं। ये है Z9 कैमरा। जब भी मैं इस कैमरा को देखता हूं मेरा मन ललचाता है। अमेजिंगली डिजाइंड कैमरा, हाथ में जब आता है तो मजा आ जाता है। अब मैं यहाँ पर आपको ये नहीं बताने वाला हूं कि ये कैमरा किसके लिए अच्छा है, क्योंकि जिन लोगों को ये कैमरा खरीदना चाहिए वो शायद मेरा वीडियो ही नहीं देख रहे होंगे या उनको फर्क नहीं पड़ता कि मैं इस कैमरा के बारे में क्या उनको बताने वाला हूं, क्योंकि जिसको ये कैमरा चाहिए उसको एक कैमरा चाहिए। तो हम सीधे यहाँ पर स्पेसिफिकेशन इस कैमरा की जान लेते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि आपको एटलीस्ट स्पेसिफिकेशन तो पता होनी चाहिए। मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है कि आपको मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन इन कैमरास के बारे में दे सकूं, पर फिर भी अगर आपके कुछ सवाल हैं, कुछ स्पेसिफिकली आप किसी कैमरा के बारे में पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा and don't forget to subscribe my channel.